अब लोग यहां पर पूल इंडिया लिम्टेड की अनलेसिस करेंगे और इसके अनलेसिस में हम लोग देखेंगे कि यह यूटर्ण कहां से लेगा यहां फिर और कितना नीचे ज़्यादा गिर सकता है अगर मार्केट यहां से गिर रहा है तो ठीक है तो आप वीडियो में बन कर दिया था ठीक है यहां पर इसने आल्मोस्ट यहां पर नीचे आने के बद ब्रेक आउट दे दिया था लेकिन अभी यह लग रहा है ब्रेक आउट फेल होगा और थोड़ा नीचे आ जाएगा अगर यह इन्हीं लेवल से ठीक है वन सिस्टी के आसपास से यूटन ले ले है देखेंगे तो लोग क्या करते हैं विव ले टाइंफ्रेंगे चल ले जाता है और यहां पर और इक ट्रिंड लाइन नीचे से बना कर देता हूं और यह जो ट्रैंडलाइन में डोगें और आव्म दियान से देखेंगे यहां पर time spend करना ज़रूरी है क्योंकि जो यहां से sell करके गए हैं यहां पर profit booking कर लें and fresh sellers को ब्रेक करें तो यह नीचे का level हम लोक को इसमें देखने को मिल सकता है हो सकता है तो फिर से हमें इसमें यह जो levels है 150 का level ठीक है यहां पर 150 का level जो कि पहले बहुत time तक as a resistance यहां तो अगर यहां पे आने के बाद कोई प्राइस सेक्शन दिखेंगा तो हम लोग इसमें फिर से बाई करके ले जाएंगे जिसकी अभी हम लोग वन डे टाइम फ्रेम पर जाके बात करेंगे तो यहां पे कुछ इस तरीके का सेनारियो बन रहा है और यहां से मैं यह ऐसे एक औ पर यहां पर इसको रीटेस्ट कर लिया है तो फॉर्स टाइम यहां पर हम लोगों कोई भी पैटन अगर बुलिस कैंडल स्टिक पैटन दिखेंगा तो भी मैं नहीं करने वाला हूं मैं बाई डबलु टाइप पैटन अगर बन जाता है तो हो सकता है मुझे थोड़ा नीचे के और ब्रेक कर देता है तो यह फिर मेरे मेरे पास महेंगा क्वांटिटी में महेंगी प्राइस पर आ जाएगा ठीक है तो मैं कुछ इसको सस्ते क्वांटिटी में बाई करने की कोशिश करूँगा और कम क्वांटिटी में पाई करूँगा सस्ते प्राइस पर रही 108 180 तो यहां पर लगबुक लगबुक 30 रुपीज का यहां पर प्राइस सेक्षन बनाया और नीचे जए 184 अगर 30 नीचे जाएंगे तो 156 के आसपास का हमारे पास टारगेट आ रहा है ठीक है तो हो सकता ही आने वाले अगर फिर से इसको रेजिस्टेंस मिलेगा और फिर से नीचे की जलनी इसकी स्टार्ट हो सकती है तो हम लोगों को इसको अपने वाच लिस्ट में रखना है काफी अच्छा शेयर है बात मानिए क्योंकि पहले जो इसका ट्रेडिंग का रेंज था वह बहुत कम हुआ करता था इस ट्रेडिंग रेंज में ही बहुत दिन इसने ट्रेट किया और उसके बाद पहली बार जब इसने ब्रेक आउट दिया तो बहुत ही अच्छा खास यहा पर बाइंग होती है ठीक है तो हमें क्या करना चाहिए अगर एजिम करते हैं आपको 100 कॉंटिटी में पोजिशन बनाना है तो अगर यह 150 से लेके 160 की बीच में कोई भी प्राइस एक्षन बुलिस प्राइस एक्षन हो गया डबल बॉटम डेबल बॉटम हो गया या फिर इस तरीके से मैं इसमें बाइ करने वाला हूँ और यह डिविडिन भी काफी अच्छा देता है तो लांग टर्म के हिसाप सी यह काफी अच्छा रहेगा है अगर नीचे के प्राइस में मिले तो बहुत ही अच्छी बात होगी तो आप इस शेयर को अपने वाच्छ लिस्ट इसमें रख सकते हैं देख सकते हैं याद रखें जब भी उपर की और बेक आउट देगा 210 ठीक है नीचे आने के बाद अगर यह ऐसे नीचे आता यहां पर थोड़ा टाइम इस्पेंड करता और इस लेवल को ब्रेक करेगा तो इस बार उपर का भी लेवल ब्रेक कर सकता है क्योंकि अल्रेडी दो तीन बार इसको रेटेस्ट कर रखा है तो अगर इसे ब्रेक करेगा तो उपर के हमारे पास जो टार्गेट निकल के आएंगे बहुत ही अच्छे निकल के आएंगे 250 एं 300 का उपर का टार्गेट हम लोग को देखने को इसमें मिल सकता है ठीक है तो य यह था कूल इंडिया की अनलीसिस आसा करता हूं आपको वीडियो पसंद आए अब वीडियो पसंद आई होगी जरूर लाइक कर दिजिएगा चैनल पर नहाद दो सब्सक्काइब कर सकते हैं मिलते हैं आप सब्सक्राइब कर तैंक यूँ